नेक्स्ट स्पीच की परफॉर्मेंस लेकर आ रहे हैं अन्वी के दावे मात्र कंकाल और अवशेश थे नारी सशक्तिकरन के दावे मात्र कंकाल और अवशेश थे दोस्तों संघर्ष का एक लंबा सफ़यर तय करने के बाद भी दूर है मंजिल नारी की आज हमारे देश में महिला दिवस मनाये जाते हैं प्रण लिये जाते हैं वाइदे किय जाते हैं महिलाओं के विकास के महिला आरक्षन के प्रंतु मैं पूछना चाहती हूँ कि क्या मातर 33 प्रदिशत आरक्षन देकर महिला सोशक्ति करण संभव है जी नहीं हरगिस नहीं आज नारी धर्ती की गहराईयों से आकाश की उंचाईयों तक पहुंच चुकी है कि दहलीज को लांगने में जिजकती है दर्ती है आज नारी को डर लगता है घात लगाए बैठे रावन और दुशासन से उसे डर लगता है जुए की बाजी में उसका सौदा करने वालों धन राजों से उसे डर लगता है उसकी पवित्रता पर सवाल करने वाले समाज के ठे के दारों से और आज औरतों के खून और आंसों से भीगे अकफारों के पन्ने भी चीक चीक कर यह गवाही देते हैं कि महीला सशक्तिकरन की बात मात एक ढोंग एक दिखावा और एक प्रपंच प्रतीत होता है दोस्तों महात्मा गांधी ने कहा था कि मैं उस दिन देश को सुरक्षित बाहा निकलेगी किन्तु विडंबना तो देखिए कि आज नारी दिन के उजाले में भी सुरक्षित नहीं है और दिन के उजाले को छोड़िये आज नारी मा के गर्फ में भी सुरक्षित नहीं है और हम दावा करते हैं कि हम 33% आरक्षन देकर महीला सशक्तिकरन करेंगे ना शिक्षा ना नौकरी ना राजनीतिक संदर्भ में ना शिक्षा ना नौकरी ना राजनीतिक संदर्भ में नारी को यदि आरक्षन दो तो दो मा के गर्भ में तो दो मा के गर्भ में और जो लोग 33 प्रतिशत आरक्षन दे कर महिला सोशक्ति करन की बात करते हैं मै उन्हें ये बताना चाहती हूँ कि आरक्षन से पहले आज इस देश की नारी मा की गर्व से जरम लेने का अधिकार मांगती है इज़त और सम्मान के साथ जीने का हक मांगती है आज इस देश की नारी अपने सपनों को हकीकत में बदलने का एक मौका मांगती है और जिस दिन ये हो गया, उस दिन उसे किसी आरक्षन की ज़रुरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमारी देश की नारियों में इतनी काबीलियत, इतनी शम्ता और योग्यता है कि उन्हें किसी आरक्षन, रूपी सहरे की ज़रुरत नहीं. परिंदों को तालीम नहीं दी जाती उडानों की, वो खुद ही चू लेते हैं उन्चाइयां आसमानों की, और जिस दिन हमारी देश की नारी अपनी शक्ती को पहचान कर एक जुट होकर चल पड़ेगी, उस दिन उनकी शक्ती को रोक पाना मुश्किल ही नहीं, नामुम्किन ह जाएगा, नामुम्किन हो जाएगा, आज नारी को कोई द्रॉंपदी बनकर किसी कृष्ण को अपनी रक्षा के लिए नहीं पुकारना, बल्कि स्वयम दुर्गा का रूप धारन करके अपने शत्रूओं का नाश करना है, तो इसलिए अगर महिला स्वशक्तिकरन होगा, त तो 33 प्रतिशत आरक्षन के द्वारा नहीं, बल्कि इस देश की महिलाओं के द्वारा, और आज इस देश की महिलाएं हर आरक्षन देने वाले से यह कह रही है, कि सीडियों की जरूरत उन्हें हैं, जो छट पर जाना चाहते हैं, हमारी मंजिल तो आस्मा है, रास्ता हमें खुद बनाना है, रास्ता हमें खुद बनाना है, जाहिंद बनने माथे इसमें केकेष्थी है क्या, और आपको निहीं पता किसमें कितना है दम, तोcha के सामने अपना टैलेंट लाने के लिए सबसे अच्छा टैलेंट जो है, इनका नंबर क्या, 90417333 733